પશ્ચિમ રેલવે દ્વારા રેલવે એન્જિનમાં અને બહાર નાઇટ વિઝન કેમેરા લગાવવાનું શરૂ કર્યું છે. પ્રાથમિક તબક્કે અઢાર એન્જિનમાં કેમેરા લગાવાયા છે. પશ્ચિમ રેલવેના ઇલેક્ટ્રિક લોકોમોટિવમાં લગાવેલ રહેલા કેમેરાને સીવીવીઆરએસ એટલે કે ક્રુવાઇટ એન્ડ વિડીયો રેકોર્ડર સિસ્ટમના નામથી ઓળખાશે. એન્જિનમાં આઠ આઠ કેમેરા લગાશે. દરેક એન્જિનમાં બે કેબિન હોય છે, જેમાં બે બે કેમેરા કેબિનમાં, જ્યારે એક એક બહારની બાજુ ફ્લેશ લાઇટ પાસે લગાવાઈ રહ્યા છે, તો એન્જિનની છત પર બે કેમેરા લગાવવામાં આવી રહ્યા છે. કેબિનમાં લાગેલા કેમેરા લોકો પાયલટની ગતિવિધિ અને અવાજ રેકોર્ડ કરશે. બહારના કેમેરો સિગ્નલ, ઓએચઈ અને અન્ય પરિસ્થિતિ રેકોર્ડ કરશે. કેમેરા લગાવવાનો આશય સિગ્નલમાં ગરબડ, ઓવરહેડ તૂટ્યા કે અન્ય અકસ્માતની સ્થિતિ પહેલાથી જાણી લેવાનો છે. આ રીતે ડ્રાઈવરના કેબિનમાં લાગેલા કેમેરામાં ટ્રેનના સફર વેળા ડ્રાઈવર અને સહાયક ડ્રાઈવરની સ્ટેશન કંટ્રોલની થનારી વાતની વિગતો પણ મળશે. તે ઉપરાંત ડ્રાઈવર અને સહકારી ડ્રાઈવરની તમામ ગતિવિધિ પર નજર રાખી શકાશે. એક એન્જિનમાં કેમેરા લગાવવાનો ખર્ચ રૂપિયા એક લાખ ચાર હજાર ત્રણસો આડત્રીસ છે. કેમેરાની સ્ટોરેજ ક્ષમતા બે ટેરાબાઇટ છે અને ફૂટેજ નેવું દિવસ સુધી સેવ કરી શકાશે. વડોદરા લોકો શેડમાં પ્રાથમિક તબક્કે અઢાર એન્જિનમાં લગાવાયા છે, જેનો અત્યારે રિવ્યુ કરવામાં આવી રહ્યો છે, જે સફળ ગયા બાદ વડોદરા ડિવિઝનના એકસો સિત્યાસી એન્જિન સહિત દેશભરના એન્જિનમાં આ સિસ્ટમ લગાવવાની યોજના છે. આ સિસ્ટમથી માનવીય ભૂલથી થનારા અકસ્માતને કારણે સફળતાથી જાણી શકાશે.
देखो, ये जो कैमरे हैं बड़ोदरा लोको साइड के सत्रह लोकों में अभी लगाए गए हैं और ये अभी ट्रायल बेसिस पे है, अभी फाइनल स्पेक अभी फाइनलाइजेशन में है। और इसमें इसका पर्पज़ जो है वो हमारी कैब का जो इंजन एल पी और ए एल पी जो चला रहे हैं उस कैब का वीडियो एंड वॉइस रिकॉर्डिंग को करना है। जो कभी पोस्ट इवेंट कोई फेलियर होता है या कुछ होता है उसमें एनालिसिस में और ड्राइवर की ड्राइविंग टेक्निक कैसी है उसको देखने के लिए काम में आता है। और इसमें एक ट्रैक को फेस करते हुए भी कैमरा लगाया गया है, जो इन केस ऑफ कोई एक्सीडेंट एक्सीडेंट है तो कुछ यानी साक्ष्य जोड़ने के काम में पोस्ट इवेंट एनालिसिस के लिए काम में आ सकता है। इंजन के अंदर जो दो कैब होती हैं अपनी, तो हर कैब में दो दो हैं, तो टोटल चार तो ये हो गए। उसके अलावा रूफ पर एक ट्रैक की तरफ फेस करते हुए और एक पेंटोग्राफ की तरफ फेसते हुए करते हुए, तो दोनों कैब के ऊपर है, तो टोटल आठ कैमरे लगे हुए हैं इसमें। हाँ, जो अभी लेटेस्ट वाला जो है उसमें नाइट विजन भी है और इसकी मेमोरी है वो टू टी बी के अराउंड है और नाइन्टी डेज़ का स्टोरेज इसमें करीब करीब रहता है। जैसे बड़ौदा साइड की होल्डिंग है जो लोगों की वो दो सौ चार के करीब है और यहाँ पर सत्रह लोगों में लगे हुए हैं। अगर ये हो जाता है और फाइनल स्पेक हो जाता है, अभी आर डी एस ओ के द्वारा हमसे रिव्यू लिया जा रहा है और उसके बाद में ये ब, जो बचे हुए हमारे लोगों हैं वन एट्टी सेवन उनमें भी ये लग जाएंगे। यानी ये जिस तरह के कुछ कुछ केसेस होते हैं तो उनमें ड्राइवर कितना अटेंटिव था, यानी कोई लोको फेल हो रहा है इंजन पे कोई तकनीकी तकनीकी खराबी के कारण, तो उस दौरान उसने वो था नहीं अटेंटिव और उसने कुछ काम किया नहीं किया। जैसे कहीं पर कुछ कैटल वेटल आई या ट्रैक पे कुछ हुआ, कोई सामने से आ रहा है तो ड्राइवर के विजुअल्स हैं उस टाइम पे, तो वो उसने ब्रेकिंग लगाई नहीं लगाई उस टाइम पे, वो सब चीज़ देखने के काम में आ सकता है। इस चलते इससे चलते ड्राइवर की जो तकनीकी है वो कैसे ब्रेकिंग कर रहा है, कोई जैसे हमारे गति प्रतिबंध होते हैं लाइनों पे, तो उनको ऑब्जर्व कर रहा है नहीं कर रहा है, तो वो उसमें पता लगेगा कि भाई हाँ बराबर अटेंटिव है वो, यानी ऐसे नहीं बैठा।